देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो गैस पाइप है ना, ये वाला गैस पाइप इस रेगुलेटर में लगा हुआ था। तो इसमें जब ये लगा हुआ था तो इसे निकाला गया तो ये आराम से निकल गया। इस रेगुलेटर में ये गैस पाइप का एक सिरा ये वाला लगा हुआ था तो ये आराम से निकल गया। लेकिन इसी पाइप का देखिए दूसरा सिरा यहाँ पर लगा हुआ है गैस चूल्हा में, लेकिन यहाँ पर ये निकल रहा नहीं है। देखिए ये क्लैंप को ढीला कर लिया गया है और इसे बहुत खींचने का कोशिश किया जा रहा है इस पाइप को, लेकिन ये निकल नहीं रहा है। दो तीन लोग इस पर आजमा चुके हैं अपना हाथ, लेकिन ये नहीं निकल रहा है ये पाइप। मैं भी देखिए इसे निकालने की कोशिश कर रहा हूँ तो ये नहीं निकल रहा है। तो इसे किस तरह से निकालना है वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही आसान तरीका है, जो मैं तरीका बताऊँगा वो बहुत ही आसान और सिंपल तरीका है। देखिए आपको क्या करना है, एक मोमबत्ती जला लेना है इस तरह का, ठीक है, और इस मोमबत्ती के मदद से ही इसे निकालना होगा। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, इस मोमबत्ती को ले लेता हूँ और देखिए मैं क्या करता हूँ, अब ध्यान दीजिएगा मैं जो करता हूँ। आपको ये काम 30 सेकेंड तक करना है इस तरह से। देखिए यहाँ पर आपको मोमबत्ती से इस पाइप को गर्म करना है, 30 सेकंड तक गर्म करना है और अधिक से अधिक एक मिनट तक गर्म करना है, यानी कि 30 सेकंड से लेकर एक मिनट के बीच तक ही इसे गर्म करना है, इससे अधिक गर्म नहीं करना है। एक मिनट के अंदर में ही ये पाइप आप निकाल लेंगे। इस तरह से गर्म करना है। जब आप इसे अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे, यानी कि 30 सेकंड से एक मिनट तक ही गर्म करना है, इससे अधिक आपको गर्म नहीं करना है, ठीक है। और इस तरह से गर्म करने के बाद आप इसे खींचेंगे तो ये पाइप आराम से निकल जाएगा, आपको कोई परेशानी नहीं होगा। अभी इस पाइप को निकालने के लिए दो तीन लोग अपना हाथ आजमाए, लेकिन ये पाइप नहीं निकला। लेकिन ये जो तरीका है ना, बहुत ही सिंपल तरीका है, आपको डरने कोई बात नहीं। आप इस तरह से गर्म करेंगे तो कोई परेशानी नहीं होगा। देखिए मैं खींच रहा हूँ तो ये पाइप देखिए अब आराम से निकल गया। तो इस तरह से आप गैस चूल्हे में फंसे हुए पाइप को इस मोमबत्ती के मदद से आप आराम से निकाल सकते हैं। अब मान लीजिए ये गैस पाइप इस रेगुलेटर में इसमें जब लगा हुआ रहे और ये खींचने पर ना निकले, हाथ से खींचने पर ना निकले, मैं पहले इस पाइप को इस रेगुलेटर में लगा देता हूँ, उसके बाद आपको समझाता हूँ। देखिए मैं इसमें लगा दिया। अब क्या करना है, इस मोमबत्ती को लेना है और यहाँ पर 30 सेकंड से 1 मिनट तक गर्म करना है। जब यहाँ पर 30 सेकंड से 1 मिनट गर्म करेंगे उसके बाद इसे खींच लेना है तो ये गैस पाइप आराम से निकल जाएगा। तो आपने सीख लिया कि फंसे हुए गैस पाइप को गैस चूल्हा या गैस रेगुलेटर से कैसे निकाला जाता है। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को आप अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें, ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाभ मिल सके, उन्हें भी ये जानकारी मिल सके कि फंसे हुए गैस पाइप को गैस चूल्हा या गैस रेगुलेटर से कैसे निकाला जाता है। अगर आप इस वीडियो को शेयर करते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर मैंने इस वीडियो को शेयर कर दिया है।